Brought to you by Ramsons.
Ramson's Red ZX one day वाला डियो।
Red Z X one day मतलब पूरे आठ घंटे चलने वाला डियो।
एक शब्द आप इस्तेमाल करते हैं कि मैं राष्ट्रवादी हिंदू हूँ, हिंदू राष्ट्रवादी नहीं हूँ। थोड़ा इसको।
मेरे परिवार में चूंकि अलग अलग धर्म के लोगों से भी मेरा दोस्ती है, तो हमारा एक परिवार है जो इस्लाम मानता है, मेरे अत्यंत निकट लोग हैं वो। उनमें कोई विदेश पढ़ता है, कोई देश में पढ़ता है एक बच्चा, कोई काम करता है, कॉरपोरेट है, गृह स्वामिनी सामान्य जो एक मुसलमान महिला हो सकती हैं वैसी हैं। तो एक दिन हमारे घर पे चर्चा चल रही थी कि ये कैसे रुकेगा, साहब माइनॉरिटीज़ के बारे में ऐसा किया जा रहा है, वैसा किया जा रहा है। तो उस बिटिया ने मुझसे पूछा, मैंने कहा बेटा ये तो मेरे तुम्हारे हाथ में है। तो उसने मुझसे पूछा अंकल कैसे रुकेगा? तो वो पांच लोग बैठे हुए थे। तो मैंने कहा बेटा मैं सनातनी हिंदू हूँ, ब्राह्मण हूँ, ये महाकाल का रक्षा सूत्र बांध के रखता हूँ, ठीक है, ये ये काशी है, गीता पढ़ता हूँ, वेद पढ़ता हूँ, जितना समझ में आता है, मानस पढ़ता हूँ। पर अगर ईश्वर ना करे इसी क्षण मेरे सामने चुनाव आए कि मुझे गीता और संविधान में किसे चुनना है, तो मैं एक सेकंड के सौवें हिस्से को व्यर्थ किए बिना संविधान को चुन लूंगा। अगर मेरे पास चुनाव आए, भगवान ना करे, कि सनातनी होने में और भारतीय होने में किसे चुनना है, तो मैं एक सेकंड का हिस्सा व्यर्थ किए हुए भारतीय होने को चुन लूंगा। मैंने कहा बेटा अब इसी बात को दोहराओ मेरे साथ कि अगर मेरे साथ ये निर्णय आए कि मैं कुरान शरीफ और संविधान में से एक को चुन लूंगा, मैं पूज्य गुरु ग्रंथ साहब जी और संविधान में से एक को चुन लूंगा, मैं बाइबल और संविधान में से एक को चुन लूंगा, अगर इसमें चार सेकंड की बेटा देर लग रही है ना, तो बहुत मुश्किल है फिर इस आग को खत्म करना, फिर इस भेदभाव को खत्म करना। जिस दिन 140 करोड़ लोग ऐसा सोचना शुरू कर देंगे और अधिकांशतः सोचना शुरू कर देंगे सभी लोग, तो उसने वहां जो एक उनमें से पढ़े लिखे थे उन्होंने मुझसे कहा ऐसा होता नहीं, कहने की बात है। तो मैंने बिना नाम लिए उन्हें बताया कि भाई भारत के एक बड़ी धोती के ब्राह्मण पहाड़ के एक आईपीएस, उनको सरकार ने बुला के कहा कि आपको पड़ोसी मुल्क में जाके डिस्गाइज में रहना है छह वर्ष, और इसके लिए वहां का जो मूल धर्म है उसके सारे काम आपके साथ होंगे, ताकि आप फंस जाओ तो पता हो। उन्होंने सब किया और वो छह वर्ष जाके रहे वहां और वहां से इनपुट दिए भारत सरकार को। सब जानते हैं उस कहानी को, सब जानते हैं उन सज्जन को, सब उनका नाम जानते हैं, सब उनका पराक्रम जानते हैं। उनके मन में भी तो आई होगी ना कि मैं तो गांव के मंदिर के पुजारी का बेटा हूं। हम ब्राह्मण है, लेकिन पहाड़ी ब्राह्मणों में तो बहुत ज्यादा ब्राह्मण, तो लंबी धोती वाले बोलते हैं उनको। मेरे भी कई मित्र हैं जिनसे मैं मजाक करता हूं, हाँ भैया तुम तो बड़े ब्राह्मण हो भैया, लंबी धोती वाले आना। वो उनका तो खुद का मंदिर है, कैन यू बिलीव, गांव में उनका मंदिर है खुद का, जिसके महंत वही लोग हैं। और उस महंत के लड़के ने, पुजारी के लड़के ने कहा कोई बात नहीं, देश के लिए काम करना करेंगे, बाद में बन लेंगे हिंदू, पहले भारतीय बन लें। ये बात आप में है, ये बात कैमरे के पीछे बैठी उस लड़की में है, ये इधर बैठे में है, ये जिस दिन 140 करोड़ में हो जाएगी तो हो जाएगी। तो वही मैंने कहा कि मैं भारतीय हिंदू यही बनना है, मैं भारतीय मुसलमान हूं, मैं भारतीय सिख हूं, मैं भारतीय ईसाई हूं, मैं भारतीय बौद्ध हूं। तो क्या होगा, घर ऊपर भारत हो गया, नीचे बहुत सारे लोग हो गए। अभी क्या है, मैं हिंदू हूं, मैं मुसलमान हूं, मैं सिख हूं, मैं ईसाई हूं, झगड़ा चल रहा है, भारतीय कोई है ही नहीं।